हेलो बच्चों, तो बच्चों कल हम सभी ने मिलके ELECTRICITY का फर्स्ट पार्ट किया, जिसमें हमने ये देखा कि आखिरकार ELECTRICITY फ्लो करती है तो वो किस प्रकार अपने मूवमेंट को और अपने स्टेट को किस प्रकार से वायर के अंदर कैरी करके चलती है। आज उन्हीं सारी चीजों को हम थोड़ा आगे एक्सटेंड करते हुए पढ़ाई करेंगे और इसको एक-एक टॉपिक को धीरे-धीरे कवर करके चलेंगे और पता करेंगे कि आखिरकार हम लोगों ने इस चैप्टर में क्या सीखना शुरू किया। चलिए, तो आज का पहला टॉपिक है पोटेंशियल डिफरेंस। क्या है पहला टॉपिक? Potential difference. हिंदी में कहा जाता है विभवांतर। क्या बोला जाता है? विभवांतर। और अब बात आती है, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ विभवांतर की, तो देखिए पहले मैं फॉर्मूला जनरेट करके दिखाता हूँ, फिर मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। तो मेरे भाई पोटेंशियल डिफरेंस को बताया जाता है potential difference is equal to work done, work done upon में टाइम। हिंदी में विभवांतर बराबर किया गया कार्य बटे में समय। समझ रहे हो? विभवांतर मतलब कि क्या है भाई? विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस मतलब कि क्या भाई, इसको डिनोट किया जाएगा आपको V से, वर्क डन को W से और टाइम को छोटे वाले T से। सॉरी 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 बच्चों, गलत बोल दिया, गलत गलत गलत, चार्ज, चार्ज, और चार्ज को डिनोट करेंगे Q से। ये बच्चों हमारा बनता है formula V is equal to W upon में Q। ठीक है, अब ये तो हो गया हमारा पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला। ये होता क्या अभी थोड़ी देर में बात करेंगे, फिलहाल अभी हमने फॉर्मूला जनरेट कर लिया। अब बात आती है कि बच्चों फिजिक्स में एक चीज हमने देखी है कि कोई भी चीज अगर हमें फिजिकल वे में मिल रही है, जिसे हम टच कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, उसे फील कर सकते हैं, तो याद रखना बच्चों हर की उस फिजिकल यूनिट की एक कोई ना कोई ऐसा यूनिट होती है। क्यों? क्योंकि हर एक फिजिकल यूनिट को हम मेजर कर सकते हैं, वेट कर सकते हैं, लेंथ नाप सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप चल कर आए, अपने घर से यहाँ तक चल कर आए, ठीक है, मेरे, मेरे पास तक आए, तो आप इसका मतलब क्या हुआ, आप कई किलोमीटर का फासला दूर करके यहाँ पे, कई मीटर का, हो सकता है कुछ मेरे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मेरे घर के आसपास ही रहते हैं, तो बस वो मीटर का कुछ ही मीटर चलते हैं और मेरे घर के आसपास आ जाते हैं। ठीक है, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो हमारे से भाई बहुत दूर दूर बैठे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं, कभी उनका मन कर गया मिलने का, वो आएँगे, तो मतलब कई किलोमीटर। तो आप ऐसे क्या बोल रहे हैं कि जब भी आते हैं तो किलोमीटर बोलते हैं, जब भी आते हैं मीटर बोल रहे हैं, मतलब जब भी हम लोग डिस्टेंस कवर कर रहे हैं तो वहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, कोई ना कोई यूनिट यूज कर रहे हैं।
ठीक है। अब मान लीजिए आप लोग कहीं रिश्तेदारी में जाते हैं तो मिठाई लेके जाते हैं, आधी किलो, एक किलो, दो किलो, पाँच किलो, ठीक है। अब जैसे कल को आपका भाई आपकी शादी हो जाएगी तब तो ससुराल पाँच पाँच किलो मिठाई लेके जाओगे, क्यों भाई, वहाँ खाने के लिए बहुत सारे लोग हैं आपके चाहने वाले, है ना भाई। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा भाई कि आप किसी भी चीज को मेजर कर रहे हैं तो वहाँ पे एक यूनिट लगा रहे हैं। क्या किसी मिठाई की दुकान में जाके बोलोगे एक दे दे, भाई क्या होता है एक, वो एक दे देगा। तो भाई मतलब क्या, एक कुछ भी नहीं होता बच्चों, एक कुछ भी नहीं होता, दो कुछ भी नहीं होता, दस कुछ भी नहीं होता। आपको वहाँ पे उसके बारे में कुछ मेजरमेंट बतानी पड़ेगी, जैसे एक किलो, जैसे पाँच ग्राम, ठीक है भाई। आप सोना लेने जाते हो, एक तोला सोना, दो तोला सोना, तो इस तरीके से बोलते हैं ना हम। तो यानी क्या है, जब भी हम कोई भी डिजिट लगा रहे हैं तो उसके आगे यूनिट लगा रहे हैं ताकि हमें पता चले कि भाई भाई आप किस भाषा में बात कर रहे हैं। तो इसी प्रकार पोटेंशियल डिफरेंस को, काम को, चार्ज को भी ऐसा यूनिट में मापा जाता है ताकि पता चले कि इनकी मेजरमेंट क्या है। तो मेरे भाइयों, V जो है हमारा, V जो है हमारा वो पोटेंशियल डिफरेंस है, और इसका जो एसआई यूनिट होता है वो होता है वोल्ट। क्या होता है? वोल्ट, जिसे हम V से डिनोट करते हैं। जो इसका बच्चों एसआई मात्रक होता है वो वोल्ट होता है। क्या होता है? वोल्ट होता है, और उसे V से डिनोट करते हैं। इसी प्रकार W किया गया कार्य, इसका वर्क डन का, इसका एसआई यूनिट होता है जूल। एसआई यूनिट मतलब मात्रक, क्या होता है? जूल होता है। जूल डिनोट करेंगे J से, किससे डिनोट करेंगे? कैपिटल J से। और इसका Q का एसआई यूनिट होता है, मात्रक होता है, मात्रक होता है, क्या होता है भाई मात्रक? कूलम, कॉलम, हिंदी में कॉलम और इंग्लिश में कॉलम, और हिंदी में कुलाम, हिंदी में कुलाम। और सिंबल होता है कैपिटल सी। क्या होता है सिंबल? कैपिटल सी, कैपिटल ये होता है आपका क्या, इसका सिंबल किसका? कुलम का, ठीक है, कुलाम का, ध्यान रखना। तो अब आपसे कोई पूछे कि पोटेंशियल डिफरेंस का ऐसा यूनिट क्या होता है, तो वोल्ट होता है, वी से डिनोट करते हैं। हाँ जी, वर्क डन का ऐसा यूनिट क्या होता है? जूल होता है, जे से डिनोट करते हैं। चार्ज का, चार्ज का, आवेश का, हिंदी में इसको आवेश बोलते हैं, हिंदी में इसको आवेश बोलते हैं। इसका ऐसा यूनिट क्या होता है? कूलम, कुलाम, ठीक है बच्चों। अब बात आती है कि मेरे भाई पोटेंशियल डिफरेंस है क्या, तो आइए पता करते हैं, ठीक है। अब ये इसका एक वोल्ट उठाइए, तो इसका एक वोल्ट उठाएँगे तो इसका एक जूल उठाएँगे, इसका एक कूलम उठाएँगे। चलिए डेफिनेशन तैयार करते हैं। तो डेफिनेशन क्या है देखिए, यह है आपके पास wire, A point B point. अब इसकी डेफिनेशन को तैयार करता हूं मैं, तो तैयार कर रहे हैं भाई कि जब एक कूलम चार्ज, जब एक कूलम चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने पर एक जूल का काम करे, फिर से सुनेंगे, जब एक जूल चार्ज, सॉरी, एक कूलम चार्ज, जब, जब एक कूलम चार्ज, जब एक कूलम चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, वन पॉइंट से अनदर पॉइंट तक, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुँचने पर एक जूल का काम करे, उसे वन वोल्ट, उसे वन वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस या विभवांतर कहते हैं। मतलब कि जब चार्ज कहीं पहुंचकर कुछ काम करे, जूल में काम करे, तो वही हमारे लिए क्या है भाई, पोटेंशियल डिफरेंस है। तो मैंने इसको वन से डिनोट कर दिया। अब वन की जगह टू, टू की जगह थ्री, थ्री की जगह four, hundred, one hundred, unlimited, infinity, कुछ भी ले सकते हैं। तो बस वही है बच्चों कि जब एक कूलम चार्ज एक पॉइंट से दूसरे, एक पॉइंट से जाके दूसरे पॉइंट तक पहुँचने पर एक जूल का काम करे, उसे वन वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। ठीक है, तो इंग्लिश वाले क्या लिखेंगे, जरा लिखिए इसको। ठीक है, पहले डेफिनेशन लिखेंगे इसकी। ठीक है, if one volt, sorry, if one coulomb charge, if one coulomb charge goes in a conductor, if one coulomb charge goes in a conductor one point to another point, one point to another point, and done, and done one joule of work, and done one joule of work, it's called one volt potential difference, it's called one volt potential difference. Hindi वाले, जब एक कूलम आवेश, जब एक कूलम आवेश किसी चालक में, जब एक कूलम आवेश किसी चालक में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, एक कूलम आवेश एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक पहुँचने में, पहुँचने पर, पहुँचने पर एक जूल का काम करे, एक जूल का काम करे, उसे एक वोल्ट विभवांतर कहते हैं, उसे एक वोल्ट विभवांतर कहते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब अगर आपसे कोई बोल दे कि वोल्टेज यानी वोल्ट को मेजर किससे किया जाता है, इसको मापा किससे जाता है, किससे मापा जाता है, तो आप बताएँगे तुरंत वोल्ट मीटर से। किससे? वोल्ट मीटर।
ठीक है बच्चों, और आपको एक बात बताने जा रहा हूं मैं यहां पर, ठीक है, अभी सिर्फ मैं आपको बता रहा हूं, इसका रीजन क्या है बच्चों, ओम्स लॉ में पढ़ाऊंगा। अभी इस चीज को आपको नजरअंदाज करना जो अब मैं लिखने वाला हूं, ठीक है, आपको इसको अभी फिलहाल के लिए नजरअंदाज करना पड़ेगा, उसके लिए सॉरी। क्यों? क्योंकि जब तक वो टॉपिक नहीं आता मैं उसको डिफाइन अभी नहीं कर सकता। तो बस आपको इतना याद रखना है कि वोल्ट मीटर जो होता है बच्चों, वो हाई उसका जो रेसिस्टेंस होता है वो हाई रेसिस्टेंस होता है। इसका रेसिस्टेंस कैसा होता है? हाई रेसिस्टेंस होता है, मतलब उच्च प्रतिरोध होता है। कैसा होता है? उच्च प्रतिरोध होता है। बस इतना याद रखना आप, ठीक है। इसका जो प्रतिरोध होता है बच्चों कैसा होता है? उच्च प्रतिरोध होता है, हाई रेसिस्टेंस होता है। अब ये रेसिस्टेंस है क्या, ये मैं आपको ओम्स लॉ में पढ़ाऊंगा। अभी जस्ट एक टॉपिक के बाद ओम्स लॉ ही शुरू होगा, तो जल्दी से इसको नोट कर लीजिए, ठीक है, फटाफट इसको नोट कर लीजिए, जल्दी से इसको नोट कीजिए बच्चों, आप इसको नोट कीजिए, ठीक है बच्चों। चलिए तो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं। वीडियो पॉज करके नोट करना है, कहीं आप सोचोगे कि हाँ भाई मैं आपके लिए इधर 10 मिनट वेट कर सकता हूं, तो प्यारे बच्चों बस आप क्या कीजिए, जैसे ही मैं हटूं आप वीडियो पॉज कीजिए और फटाफट इसे नोट कर लीजिए, ठीक है जी। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। अब आपका टॉपिक है इलेक्ट्रिक करंट, और इलेक्ट्रिक करंट कैसे बनता है कल ही बात की है हमने, विद्युत धारा। भाई क्यों नाम पड़ा इसका विद्युत धारा, क्यों नाम पड़ा? क्योंकि जिस तरीके से पानी फ्लो करता है तो आप क्या बोलते हैं, स्टीम, ठीक है, क्या कि भाई पानी की स्टीम जा रही है, पानी की स्ट्रीम, सॉरी स्टीम गलत बोल दिया, पानी की स्ट्रीम जा रही है, मतलब एक करंट जा रहा है, पानी का करंट, पानी का करंट मतलब क्या, पूरा फ्लो में एक पानी का बहुत सा, बहुत सारा पानी एक साथ क्या कर रहा है बच्चों, फ्लो कर रहा है। तो अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा, इसी तरीके से जब वायर के अंदर, जब वायर के अंदर सारे के सारे इलेक्ट्रॉन <coughs> सॉरी, एक ही दिशा में, एक ही दिशा में मूव करने लग जाते हैं तो ये क्या कर रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं। तो इसे, इसी वजह से इलेक्ट्रिक मतलब इलेक्ट्रॉन और भाई करंट का मतलब फ्लो करना, इस वजह से कहा गया कि भाई इलेक्ट्रिक करंट है ना, the flow, the flow of current is called, is called electric current, is called electric current. समझ में आ रही बात? ठीक है भाई, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को, के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। समझ में आ रही बात? क्यों बच्चों? क्योंकि कौन, द फ्लो ऑफ, यहां पे the flow of electron, the flow of electron, electron is called electric current. क्यों? इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है किसमें, वायर में, जिसका नाम पड़ा इलेक्ट्रिक करंट। क्योंकि इलेक्ट्रिक का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन, और करंट का मतलब फ्लो, तो यानी the flow of electron is called electric current. यही डेफिनेशन थी बच्चों, ठीक है। अब इसका पहले फॉर्मूला पढ़ेंगे, फिर बाद में आगे कहानी। तो इसका फॉर्मूला होता है current, electric current, electric current is equal to charge upon में टाइम। हिंदी में विद्युत धारा बराबर आवेश बटे में समय। समझ में आ रही है बच्चों? तो इस तरीके से ये बना फॉर्मूला। अब जरा देखते हैं ये है क्या चीज। भाई इलेक्ट्रिक करंट को डिनोट किया जाता है आई से, किससे? आई से। चार्ज को अभी अभी बताया मैंने क्यू से। एक मिनट यार, ऐसे नहीं करा पाऊंगा, नोट करो पहले आप इसको, पहले नोट करो।
हाँ जी, नोट हो गया बच्चों, नोट हो गया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, एक मिनट बस, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। हाँ जी, तो हमने अभी अभी पढ़ा क्या कि इसका formula I electric current, charge का मतलब क्यू और टाइम का मतलब टी, ठीक है। अच्छा, अभी अभी बच्चों हमने पढ़ा कि चार्ज का एसआई यूनिट होता है कूलम, मतलब मात्रक, और सिंबल बताने की जरूरत नहीं है, सी। टाइम टी, छोटा टी, एसआई यूनिट क्या होता है इसका यूनिट, एसआई मात्रक क्या होता है जी भाई, सेकंड होता है। क्या होता है? सेकंड होता है, ठीक है, ऐसे होता है ना सेकंड। और इसका सिंबल होता है स्मॉल एस, छोटा एस, कितना है? छोटा एस। आई करंट, इसका एसआई यूनिट क्या होगा भाई? इसका यूनिट एसआई मात्रक थोड़ा स्पेशल है, इसका है एम्पियर। क्या है? एम्पियर, एम्पियर, एम्पियर। सिंबल है कैपिटल ए, सिंबल क्या है? Capital A. अब कहीं आप बोलो, हाँ जी, कहीं आप लोग बोलो कि सर एक बात समझ में नहीं आई, ये कैसे हो रहा है, ये क्या चीज है, ये एम्पियर एम्पियर क्या नापने तोलने का बाद? तो भाई हिसाब किताब क्या है, आप जब अपने घर में बिजली खर्च कर रहे हैं तो आप सभी के लिए जो मीटर का कैलकुलेशन करने आता है तो वो आके देखता है कि किस हिसाब से आपके घर में करंट आ रहा है, किस हिसाब से आपके घर में वोल्टेज आ रहा है और किस हिसाब से आप लोग उस वोल्टेज और करंट को खर्च कर रहे हैं। और जिस हिसाब से आप उसका खर्च निकालेंगे वो एनर्जी होगी और उसी एनर्जी का बिल आपको क्या करना पड़ता है, भरना पड़ता है। तो वही है बच्चों कि करंट के लिए जो नापा जाता है तो वो लोग किसमें नापते हैं, उसको एम्पियर में नापते हैं। किसमें नापते हैं? एम्पियर में। और इसको नापने वाले इंस्ट्रूमेंट को, हाँ जी, करंट मेजर करने वाले। अब देखो दो बातें आती हैं, एक आता है करंट को मेजर करना और एक आता है करंट को डिटेक्ट करना, ठीक है जी, ठीक है, डिटेक्ट करना। एक आता है मापना और एक आता है पहचानना, पहचानना, ठीक है जी, मापना और पहचानना, डिटेक्ट करना, ठीक है जी। अब जब मेजर और डिटेक्ट की बात आती है तो अगर आपसे पूछा जाए कि करंट को करंट को, धारा को कौन मेजर करता है? तो आंसर है एम मीटर। कौन? एम मीटर, ठीक है। एम्पियर इसका ऐसा यूनिट है और एम मीटर कौन है? एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम इसको मेजर करते हैं। और अगर वो आ जाए डिटेक्ट करने बाद तो आप कहना गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर। तो भैया अब देख लो गैल्वेनोमीटर, ठीक है जी। अगर आपसे कोई कहे कि हाँ जी करंट को मेजर किससे करते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए एम मीटर। और अगर आपका आंसर आ जाए कि अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि करंट को, इलेक्ट्रिक करंट को डिटेक्ट किससे करते हैं, पहचानते किससे हैं, तो आंसर क्या लिखोगे? गैल्वेनोमीटर। और ऑप्शन में आप देखना दोनों मिलेगा आपको, बस अगर मेजर वर्ड आए तो एम मीटर लगाना, डिटेक्ट वर्ड आए तो गैल्वेनोमीटर लगाना। और साथ ही आपको मैं ये भी बता दूँ, एम मीटर जो होता है, अभी मैंने वोल्ट मीटर के बारे में क्या बताया था, हाई रेसिस्टेंस होता है, और जबकि एम मीटर का क्या होता है, लो रेजिस्टेंस होता है। ऑब्वियस सी बात है इसका भी लो रेजिस्टेंस होगा क्योंकि ये पहचान रहा है, जब करंट को पहचानेगा तभी जब लो रेजिस्टेंस होगा, ठीक है जी। तो दोनों का क्या है, लो रेजिस्टेंस सेम, ठीक है। कोई दिक्कत? फटाफट नोट कर लीजिए, फिर चलो नोट क्या करोगे पहले समझ लो। इसकी भी डेफिनेशन हो जाए भाई, इसकी भी डेफिनेशन हो जाए, परिभाषा। हाँ जी, ए पॉइंट बी पॉइंट। अब इसकी डेफिनेशन तैयार करते हैं जरा, कैसे तैयार करेंगे भाई? एक एम्पियर ले लेते हैं इसका, एक कूलम ले लेते हैं इसका, और एक सेकंड ले लेते हैं इसका। हमारे पास ये फॉर्मूला बनके तैयार आया, ठीक है। अब इसको डिफाइन करते हैं, करें। हाँ भाई, क्या है डिफाइन, कैसे करेंगे? जब एक कूलम चार्ज, जब एक कूलम चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, जब एक कूलम चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक एक सेकंड में पहुँच जाए, कितने सेकंड में? एक सेकंड में पहुँच जाए, तो उसे हम वन एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? वन एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। फिर से मेरी बात को गौर करेंगे कि जब एक कूलम चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुँचने में कितने एक सेकंड का टाइम ले, कितने सेकंड का? एक सेकंड का टाइम ले, तो उसे हम एक एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। तो चलिए फटाफट डेफिनेशन लिखिए, मैं लिखवा रहा हूँ आपको एक डेफिनेशन वन एम्पियर की। When one coulomb charge, when one coulomb of charge goes one point to another point, one coulomb of charge goes one point to another point in wire, in wire in a second, in a second, in a second, this is called 1 ampere of current. This is called 1 ampere of current. This is called 1 ampere of current. ठीक है, हिंदी वाले, जब एक कूलम आवेश, जब एक कूलम आवेश एक बिंदु से दूसरे बिंदु, जब एक कूलम आवेश, जब एक कूलम आवेश, एक कूलम आवेश एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक पहुँचने में एक सेकंड का वक्त ले, पहुँचने में एक सेकंड का वक्त ले, उसे, उसे एक एम्पियर धारा कहा जाता है, एक एम्पियर धारा कहा जाता है। ठीक है, फटाफट इसे नोट कर लीजिए, फटाफट जल्दी वीडियो पॉज करो और नोट करो, फिर मैं आपको अगला टॉपिक कराता हूं। चलिए, आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है, वीडियो पॉज करके। अगला है बच्चों ओम्स लॉ। ये है हमारे ओम भैया, ओम का नियम। ठीक है जी। अब इससे पहले मैं आपको एक बात पढ़ाना चाहूँगा, पहले वो बातें पढ़ेंगे फिर आगे हम देखते हैं। चलिए बच्चों, एक वर्ड होता है परपोर्शनल, ठीक है, परपोर्शनल, हिंदी में इसे कहते हैं कर्मानुपाती। क्या कहते हैं? कर्मानुपाती। ठीक है जी। अब ये कर्मानुपाती का मतलब क्या है? देखो दो मतलब निकलते हैं इसके। अगर प्रोपोर्शनल के आगे लगता है डायरेक्टली, ठीक है, यानी अनु क्रमानुपाती के आगे क्या लगता है, अनु। और या इधर लग, लिखता है भाई, इधर प्रोपोर्शनल के आगे अगर लगता है डायरेक्टली अनु तो क्या होगा, प्रोपोर्शनल के आगे अगर लगता है इनवर्सली व्युक्त, व्युक्त ऐसे नहीं होगा, ऐसे होगा, नहीं नहीं वही होगा, व्युक्त, ठीक है। अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाए तो क्या होगा, यानी हिंदी, हिंदी में अनुक्रमानुपाती, और इंग्लिश में इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाए तो क्या होगा, यानी व्युक्त क्रमानुपाती। तो आइए सुनते हैं भाई, सीखते हैं अनुक्रमानुपाती का मतलब क्या है। अनुक्रमानुपाती का मतलब है कि मान लीजिए दो चीज हैं, एक्स और वाई, एक्स और वाई दो चीजें हैं। अगर एक्स और वाई एक दूसरे के, अगर एक्स और वाई एक दूसरे के अनुक्रमानुपाती है, अनुक्रमानुपाती है, ये भाई सिंबल है, प्रोपोर्शनल का सिंबल है, क्रमानुपाती का, ठीक है। अगर एक्स और वाई एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, अनुक्रमानुपाती है, तो इसका मतलब यह है कि अगर भाई वाई एक्स बढ़ेगा तो वाई भी बढ़ेगा, एक्स घटेगा तो वाई भी घटेगा, यानी इन दोनों में से कोई भी इंक्रीज करेगा तो दूसरा भी करेगा, और अगर कोई भी डिक्रीज करेगा तो ये भी करेगा। और इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब है कि अगर दोनों एक दूसरे के इनवर्सली, इनवर्सली मतलब उल्टा, व्युक्त, तो इसका मतलब यह है कि मान लीजिए अगर x बढ़ता है तो y क्या होगा, घटेगा, और अगर x घटता है, डिक्रीज करता है, तो y क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, बढ़ेगा। मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का रिलेशन होता है एक जैसा कि भाई तू बढ़ेगा मैं भी बढ़ूँगा, तू घटेगा मैं भी घटूँगा। लेकिन इनवर्सली का मतलब होता है उल्टा, एक दूसरे से उल्टा रिलेशन कि भैया तू बढ़ेगा मैं घट जाता हूँ, मैं घट रहा हूँ तू बढ़ जा, ठीक है, इस तरीके से। तो मतलब व्युक्त, व्युक्त इनवर्स, इनवर्स मतलब उल्टा रिलेशन, एक का बढ़ना एक का घटना। जबकि अनु डायरेक्टली मतलब अगर भैया आप बढ़ोगे तो हम भी बढ़ेंगे, आप घटोगे तो हम भी घट जाएँगे। तो इस प्रकार से पहले प्रोपोर्शनल के साइन को नोट करो, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। जल्दी नोट कीजिए बच्चों इसको।
चलिए बच्चों आइए शुरू करते हैं। नोट कर लिया होगा आपने। अब शुरू करते हैं हम ओम्स लॉ। हाँ जी, ओम्स लॉ। देखिए बच्चों, ओम्स लॉ में दो बातें आती हैं। अभी तक देखो हमने ग्राफ में क्या पढ़ा, अभी तक हमने इस चैप्टर में पढ़ा V is equal to W upon Q और एक पढ़ा I is equal to Q upon T, ठीक है। तो हमारे ओम भैया ने ये बात ना पकड़ ली। कौन सी बात? कि भाई V is equal to W upon Q और I is equal to Q upon T। उन्होंने देखा कि भाई V भी कहीं ना कहीं Q से रिलेट कर रहा है और I भी कहीं ना कहीं Q से रिलेट कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ भाई, सीधी सी बात है, ये कौन है Q charge, ये कौन है Q charge, ठीक है जी। V W भाई मतलब वर्क, वर्क मतलब काम कर रहा है भाई, चार्ज क्या कर रहा है, काम कर रहा है, चार्ज क्या कर रहा है, काम कर रहा है भाई, सीधी बात है, काम तो करना पड़ेगा इस दुनिया में आए हो तो। अगला Q भाई क्या है, Q क्या है भाई आपका चार्ज। अब जब चार्ज काम करेगा तो T time खर्च करेगा कि नहीं भाई, आप ही कोई काम करो, आप ही कोई काम करो तो काम करने के बाद आप क्या करते हो, टाइम खर्च करते हो। कैसे, मान लीजिए आप फॉर एग्जांपल बैट बॉल खेलने ही गए तो क्या बैट पकड़ते ही खत्म गेम? नहीं, बैट पकड़ के भाई अपने ग्राउंड में जाते हैं, उस पे क्रीज पे जाते हैं, वहाँ पे जाके आप प्ले करते हैं। अगर अच्छा खेल रहे हैं तो बहुत देर तक खेलते रहेंगे, बेकार खेल रहे हो तो पहली बॉल पे आपका वही विकेट उड़ जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई काम करोगे तो टाइम भी थोड़ा सा खर्च होगा, टाइम भी थोड़ा सा खर्च होगा। तो उन्होंने देखा कि भाई जब V Q के साथ कर रहा है तो काम करवा रहा है और I जब Q के साथ है तो भाई टाइम खर्च करवा रहा है। तो मतलब कहीं ना कहीं ये दोनों एक दूसरे से रिलेट हैं, कौन, V और I। तो इन्होंने देखा कि भाई V और I एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं रिलेट कर रहे हैं। और जब इन्होंने रिलेशन पकड़ा तो दोनों का रिलेशन कैसा आया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन आया। कैसा साइन आया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन आया। किसके बीच में, V के और I के। और जब क्या है भाई, V और I के बीच में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है तो मैं क्या कह सकता हूँ कि अगर करंट बढ़ेगा तो V भी बढ़ेगा, यानी वोल्टेज भी बढ़ेगा, और अगर करंट घटेगा तो V भी घटेगा। ये बात किसने पकड़ ली भाई? ओम भैया ने, कि भाई इसको देखते हुए ये पता चल रहा है कि ये दोनों काम कर रहे हैं, टाइम भी खर्च कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि अगर आई बढ़ेगा तो V भी बढ़ेगा, आई घटेगा तो V भी घटेगा। ठीक है, दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है। कैसे भैया? काम ज्यादा होगा तो टाइम भी ज्यादा लगेगा, काम कम होगा तो टाइम भी कम लगेगा। तो सेम चीज तो हो गई, एक चीज ने ज्यादा खर्च किया तो दूसरी भी ज्यादा खर्च कर रही है, ये कम खर्च कर रहा है तो ये भी कम खर्च हो रहा है। सही बात है कि नहीं है? जी बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब ये भी है कि हम अगर करंट डबल करेंगे तो वोल्टेज डबल हो जाएगा, करंट हाफ करेंगे तो वोल्टेज भी हाफ हो जाएगा। क्या किसी भी बच्चे को इसमें कोई प्रॉब्लम है? मुझे नहीं लगता कि भैया प्रॉब्लम होनी चाहिए, क्योंकि एक एक चीज अच्छे से आपके साथ मेहनत करके जुड़ रहे हैं। अच्छा, अब बात आती है कि V is directly proportional to I। अब एक बात याद रखना बच्चों कि जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है ना, ये छुपा रुस्तम है। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का जो साइन है ये कौन है? छुपा रुस्तम है। छुपा रुस्तम मीन कि जब ये हटेगा ना तो अपने साथ एक कांस्टेंट वैल्यू जरूर देके जाएगा। जब ये हटेगा तो अपने साथ एक कांस्टेंट वैल्यू आपको जरूर देके जाएगा, कहेगा भैया देख कांस्टेंट कहीं ना कहीं मैंने छुपा रखा है, बस मेरे हटने की देरी है, हटते ही आपको पकड़ा दूँगा। तो ठीक है जी, हटाते हैं। तो ओम भैया ने पकड़ाया। हाँ जी, ओम भैया ने इसको जैसे ही हटाया तो आपको उन्होंने एक कांस्टेंट वैल्यू पकड़ा दी और वो नाम है आर। वो नाम क्या है? आर। ठीक है, अब जरा ध्यान से सुनिए, उसके बाद देखिए। हाँ जी, वी कौन था आपका? वोल्टेज, है ना। ऐसा यूनिट क्या बने होगी इसकी, मात्रक क्या बना होगा इसका? तो बिना बोले आप बताएँगे वोल्ट। क्या है? वोल्ट। अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा है, सिंबल वी। आई क्या है? आई का ऐसा यूनिट मुझे बताने की जरूरत नहीं है, मात्रक अभी अभी आप लोगों ने खुद ही पढ़ा है, एम्पियर। क्या पढ़ा है? एम्पियर, सिंबल आर. ठीक है, सॉरी सिंबल ए। लेकिन ये आर कौन है भैया? आर है रेजिस्टेंस, हिंदी में प्रतिरोध। ठीक है, जिसका बच्चों एस आई यूनिट होता है, मात्रक होता है। क्या होता है इसका एसआई मात्रक? जल्दी बता दीजिए क्या होता है एसआई मात्रक? इसका एसआई मात्रक होता है बच्चों ओम। क्या होता है? ओम। और इसका सिंबल होता है, आपको मैं बता दूँ, ऐसा, देख रहे हैं, इसका सिंबल होता है ऐसा। अगर ध्यान से देखेंगे तो ये सिंबल कैसा लग रहा है आपको? सच बताओ कैसा लग रहा है? अब देखो, वही मेरा पुराना डायलॉग जो हर बार मारता हूं वही इस पे चिपका रहा हूं, तो आप अगर आप नए हैं तो लीजिए आपके सामने हाजिर है। कैसा? अब अगर देखो तो क्या ये सिंचन, सिंचन देखा होगा ना आपने बचपन में, तो भाई सिंचन अगर देखा होगा आपने तो देखा उसकी मम्मी जब उसको गुस्सा आता है उसकी मम्मी को लाती है, एक घुसंड देती है और भाई उसके सर पे टीमड़ा सा भुला देती हैं। तो मतलब क्या हुआ, हमने क्या देखा कि मान लीजिए भैया ये सिंचन का सर और हमारे कौन आए भाई, उसके भाई सिंचन का सर, उसकी मम्मी आई, एक घूसा मारा और भैया कौन सा लो, ओम लो गया। कौन सा लो गया, ओम लो गया। तो भाई यही है हमारे ओम का सिंबल, सिंचन, सिंचन का घूमड़ा, ठीक है जी। तो ये एक घूसा लगते ही क्या हुआ कि सिंचन ने एक ओम्स लॉ के बारे में उसने तुरंत बता दिया कि हाँ जी ओम लॉ जो है इस प्रकार से रिप्रेजेंट होगा और ओम जो होगा किसका ऐसा यूनिट होगा, रेजिस्टेंस का। अब बात करते हैं कि रेजिस्टेंस है कौन। अब बात करते हैं कि रेजिस्टेंस है कौन। बच्चों देखो, सबसे पहले रेजिस्ट, रेजिस्ट, रेजिस्ट का मतलब होता है किसी को रोकना, प्रतिरोध, किसी के प्रति विरोध पैदा कर देना, उसको रोकने लग जाना। अगर आप सामने से आ रहे हैं, मैं आपको ऐसे ऐसे करके रोक रहा हूं, ठीक है, आप फिर भी कहीं ना कहीं से बच के निकल रहे हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको ऐसे ऐसे करके रोक रहा हूं। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, इसका मतलब यह हुआ कि जब V और I एक ऐसी चीज है, I, I क्या है भाई, करंट। करंट का मतलब क्या बताया था, फ्लो। करंट का मतलब क्या बताया था, फ्लो। तो भाई अगर करंट फ्लो हो रहा है तो उसको क्या कोई चीज रोक रही है? रेजिस्टेंस का मतलब तो क्या है कि भाई कोई रोकने वाला, यानी कि करंट को कोई रोक रहा है लेकिन करंट रुक नहीं रहा। क्यों? क्योंकि जरूर रुकावट कम हो रही होगी। जरूर रुकावट क्या हो रही होगी, कम। ध्यान से सुनना, मान लीजिए आपके घर में कोई लाइट है, आपके घर में कोई लाइट है, लाइट को कर दिया आपने बंद तो तुरंत बंद हो गया, लेकिन लाइट को कर दिया आपने चालू, भाई तुरंत चालू भी हो गया। ऐसा क्या है भाई? जबकि अगर मान लो, अगर मान लो आप पानी भर रहे हो, मान लो आप क्या कर रहे हो, पानी भर रहे हो, अब पानी भरो, अब पानी भरते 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 क्या करो, आप नल बंद कर दो, तो क्या होगा, पाइप में पानी रुक जाएगा। लेकिन अगर आप पाइप को वापस छोड़ दो, जमीन पे गिरा दो, तो देखना धीरे धीरे उसका पानी निकलने लग जाता है। तो ऐसा क्यों नहीं होता भाई कि जब हम वायर का भी स्विच ऑफ कर देते हैं तो जब तक उसके तार का सारा करंट खर्च ना हो जाए तब तक लाइट जलती रहे, ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि जरूर उसे अंदर ही अंदर क्या हो रहा है कि जैसे ही हमने स्विच ऑफ किया तुरंत रोक लिया और लाइट हो गई बंद। जबकि ऐसा क्यों, ऐसा होना क्या चाहिए था कि भाई जब तक उस तार का करंट खर्च ना हो जाए तब तक वो करंट क्या है भाई वहां तक जाना चाहिए था और थोड़ी देर के लिए लाइट दो चार सेकंड पांच सेकंड के लिए और जलनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो इसका मतलब क्या है कि जरूर वायर के अंदर कोई एक ऐसी शक्ति है जो उसे रोक रही है। ये बात किसने नोटिस कर ली थी? हमारे ओम भैया ने। और जब उन्होंने देखा तो उन्होंने क्या देखा कि भाई ये पता लगाया कई सारे प्रैक्टिकल से कि हाँ जी वायर के अंदर एक ऐसी शक्ति है जो उसके करंट को रोक रही है और उसका नाम है रेजिस्टेंस। उसका नाम क्या है? रेजिस्टेंस। और इन्हीं ओम भैया के सम्मान पे इसका एसआई यूनिट रेजिस्टेंस का क्या रखा गया?
ओम रखा गया। तो क्या सभी बच्चों को रेजिस्टेंस की बात क्लियर हो गई है? हो गई? चलो तो नोट करो इसे, फिर एक लास्ट टॉपिक और आज का टॉपिक खत्म। एक लास्ट टॉपिक और करा रहा हूं इसी का, फिर वो खत्म। वीडियो पॉज करो और नोट करो। चलिए देखेंगे, देखो हाँ भाई, अब देखेंगे बच्चों ध्यान से। अब जब हमने प्रोपोर्शनल का साइन हटाया तो क्या लग गया? बराबर। और आपको मैंने क्या बताया, जब जब आप प्रोपोर्शनल का साइन हटाओगे तो इक्वल लगेगा। और इक्वल के साथ साथ एक बात और बता रहा हूं, प्रोपोर्शनल का साइन हटाते ही एक कांस्टेंट वैल्यू भी आ जाएगी। कौन सी वैल्यू आ जाएगी? कांस्टेंट। कांस्टेंट क्यों बोल रहा हूं इसको मैं, हिंदी में स्थिरांक क्यों बोल रहा हूं कांस्टेंट? क्योंकि अब कुछ भी चेंज करते रहो, वी आई में कुछ भी चेंज करते रहो, आर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब आप वी में और आई में जितना मर्जी चेंज लाओ, आर पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, आर वैसा का वैसा ही रहेगा। लेकिन भाई नाउ आई और आर के बीच में भी तो जरा रिलेशन पढ़ लें, आई और आर के बीच में भी तो रिलेशन पढ़ लें। तो मेरे भाई इसके बीच में रिलेशन है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, अनुकर्मानुपाती, जबकि आई और आर के बीच में क्या होता है भाई? इनवर्सली प्रोपोर्शनल, व्युक्त कर्मानुपाती, कर्मानुपाती। तो ऐसा क्यों भाई? क्योंकि अभी अभी दो मिनट पहले हम लोगों ने बात की है आपस में, क्या बात की है कि आई मतलब होता है करंट, और करंट का मतलब होता है फ्लो। करंट का मतलब क्या होता है? फ्लो। और अभी अभी आर का मतलब क्या देखा हमने? रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है? रुकावट, जो किसी के फ्लो में रुकावट बन जाए। मतलब जैसे ही करंट को हमने ऑफ किया तुरंत रोक लिया, जैसे ही वापस फोर्स लगाया तुरंत फ्लो कर गया। तो मतलब आर का मतलब रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस मतलब रुकावट, आई का मतलब करंट, करंट का मतलब फ्लो। तो हुआ क्या, ये चीज करना चाहती है फ्लो और ये चीज करना चाहती है रुकावट, यानी ये रोकना चाहती है और ये फ्लो करना चाहती है। हेलो, हेलो, हाँ जी, सॉरी बच्चों एक काम आ गया था। हाँ देखना जरा, हाँ जी, आई ये क्या करना चाहता है? फ्लो, और ये क्या करना चाहता है? रुकावट। ये करना चाहता है फ्लो, ये करना चाहता है रुकावट। तो मतलब दोनों के बीच में रिलेशन कैसा नजर आ रहा है आपको? उल्टा। कैसा रिलेशन आ रहा है नजर? उल्टा, कि भाई ये रोकना, ये फ्लो करना चाहता है, ये रोकना चाहता है। तो मतलब क्या हुआ कि ये अगर बढ़ना चाहता है तो ये रोकना चाहता है, और अगर ये रोकना चाहता है तो ये बढ़ना चाहता है। फिर, फिर से ध्यान से सुनो, अगर रुकावट बढ़ेगी तो फ्लो कम होगा, रुकावट घटेगी तो फ्लो ज्यादा होगा। क्या मैं इस बात को इस ढंग से लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं कि जी अगर रुकावट किसी चीज में बढ़ा दी जाए तो उसमें फ्लो घट जाता है, और अगर रुकावट किसी चीज की घटा दी जाए तो फ्लो बढ़ जाता है। सीधी सी बात है बच्चों, आप गली, आप अपनी गली में क्या बहुत तेज बाइक चला सकते हैं? बिल्कुल नहीं चला सकते आप। क्यों? क्योंकि भैया वहां पे रुकावटें बहुत ज्यादा हैं, बच्चे खेल रहे होते हैं, आंटियां बैठी होती हैं, और भी कई सारे लोग होते हैं, ठीक है, और बीच में बाइक वगैरह भी खड़ी होती हैं कई लोगों की, तो रुकावट क्या थी ज्यादा, तो फ्लो क्या रहा कम। लेकिन यही मैं कहूं कि हाईवे पे चलना है जी, अब हाईवे पे चलो, ठीक है, तो क्या करोगे? रुकावट होगी कम, आपका भाई फ्लो क्या होगा? बहुत तेज। तो इसलिए बच्चों इन दोनों के बीच में रिलेशन कैसा होता है? इनवर्सली रिलेशन। मतलब अगर रेसिस्टेंस को डबल कर दें तो करंट हाफ हो जाएगा, और अगर करंट रेसिस्टेंस को हाफ कर दें तो करंट क्या हो जाएगा? डबल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डबल। और इस प्रकार बच्चों हम लोगों ने ओम्स लॉ का टॉपिक खत्म कर लिया, ठीक। अच्छा, अब मैं एक बात ये भी बताना चाहूंगा, इधर आओ, now I is inversely proportional to R, लेकिन अगर मान लो मैंने क्या बताया था, अगर मैं प्रोपोर्शनल का साइन हटाऊंगा तो लगेगा बराबर, लेकिन एक बात और भी बताई थी कि जब जब प्रोपोर्शनल हटेगा वो एक कांस्टेंट वैल्यू देगा। तो बताओ आई और आर के बीच में कांस्टेंट कौन होगा? तो मेरे भाई कांस्टेंट होगा वी। कांस्टेंट कौन होगा? वी। कांस्टेंट कौन होगा? वी। तो इस बात का ध्यान रखना कि जब वी और आई के बीच में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था तो आर कांस्टेंट है, जबकि आई और आर के बीच में प्रोपोर्शनल जब रहेगा इनवर्सली तो वहां पे कांस्टेंट कौन होगा? वी कांस्टेंट होगा, वी स्थिरांक होगा, ठीक है, ये अपनी जगह पे फिक्स होगा, ठीक है, चाहे करंट को जितना मर्जी बढ़ाओ घटाओ, ये अपनी जगह पे फिक्स काम करता रहेगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए आज हमने ओम्स लॉ प्रॉपर तरीके से खत्म कर लिया है। इसको एक ही बार में मैंने ऐसा करा दिया है कि अब आप इससे रिलेटेड कहीं से भी क्वेश्चन आएगा तो आप बड़े आराम से टैकल कर लेंगे, ठीक है। अब इसके ग्राफ हैं, इसके बारे में और भी एक दो पॉइंट हैं, तो वो हम नेक्स्ट क्लास में पूरी तरीके से डिस्कस करके इस पूरे चैप्टर को खत्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं गुड नाइट आप सभी को, ठीक है, स्वस्थ रहिए और सभी बहुत मेहनत कीजिए, क्योंकि देखिए कभी भी एग्जाम हो सकता है और एग्जाम होगा तो इन सब टॉपिक से रिलेटेड कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं और हम चाहेंगे भाई सभी हमारे टीम मेंबर्स ये चाहेंगे कि आप लोगों की जॉब जल्दी से जल्दी लगे। तो कृपया पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और किसी भी मदद की जरूरत हो तो मुझे मैसेज कीजिए, ठीक है। चलिए नोट कीजिए और आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।